नमस्कार, एबीपी न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं रोहित सिंह सावल। देश भर में 22 तारीख का इंतजार हो रहा है, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। अयोध्या में उत्सव सा माहौल है, देश भर में उत्सव सा माहौल है और इस बीच इस पूरे आयोजन को लेकर और देश के कई अहम सवालों पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद है पंडित धीरेन्द्र शास्त्री यानी Baba Bageshvar, हनुमान भक्त। आपका स्वागत है एबीपी न्यूज में। सबसे पहले
बहुत बहुत धन्यवाद संपूर्ण दर्शकों को भी, दर्शकों को भी और आपको भी।
जी।
शायद हम पहली बार आपके साथ बैठकर स्वागत है।
बिल्कुल पहली बार जी ये बताइए कि 22 तारीख को लेकर किस तरह की तैयारी है आपकी, किस तरह की तैयारी, क्योंकि क्या सोच रहे हैं कि जितना बड़ा जो आयोजन 22 तारीख को हो रहा है रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का।
गांव-गांव में एक जो परिस्थिति, हम तो बहुत गांव से जुड़े हुए हैं, लोगों में दीपावली से ज्यादा महोत्सव का उत्साह है।
जी।
लोग अति प्रसन्न हैं और वो व्यक्त नहीं कर पा रहे हैं। बस सब लोग हर जगह कोई अगर चर्चा है तो वो 22 जनवरी की चर्चा है। और पहली बार हम अपने जीवन में तो लगभग 27 साल हो गए, 10 साल से तो लगभग 8 साल से स्मरण हमको बहुत अच्छे तरीके से, ऐसा हमने अपने जीवन में पहली बार देखा माहौल, महोत्सव, और कई पीढ़ियां इस उत्सव को देखने के लिए तरस गईं।
जी। जी। जी।
तो निश्चित रूप से सबने पहली बार देखा है और बहुत अद्भुत है।
बिल्कुल।
रही हमारी तैयारी की बात, हम 22 जनवरी को जा रहे हैं, प्रभु श्री राम हमको बुला रहे हैं और निमंत्रण दे रहे हैं, और बागेश्वर हनुमान जी ना जाएं ऐसा कैसे हो सकता है।
निमंत्रण, निमंत्रण आया है, आपको निमंत्रण आया है जी।
आमंत्रण पहुंचा है।
चलिए, आप तो बिल्कुल हनुमान भक्त हैं तो अयोध्या जाना तो जरूरी है आपका। लेकिन ये बताइए कि पूरे कई लोग कह रहे हैं कि हमें निमंत्रण मिला, कई कह रहे हैं हमें नहीं मिला, कई राजनीतिक लोग और कई जिन लोगों को निमंत्रण मिला, कई पॉलिटिकल पार्टियां ऐसी हैं, उनका कहना है कि साहब हम नहीं जाएंगे, धर्म व्यक्तिगत विषय है। क्या कहेंगे आप?
आ, निमंत्रण का विषय राम जी की आस्था नहीं।
जी।
राम जी के लिए भी अगर निमंत्रण पड़े तो ये हमें तो नहीं लगता कि आपकी राम भक्ति है। आपका प्रोटोकॉल तभी खत्म हो जाता है जहां राम का नाम आ जाता है, फिर आप कुछ भी नहीं, फिर आप एक राम भक्त हैं और भक्त को भगवान के पास जाने के लिए इन्विटेशन की आवश्यकता नहीं।
जी। जी। नहीं, लेकिन 22 तारीख का मौका है तो
महोत्सव है, किसी 22 तारीख वाले महोत्सव में एक उसकी व्यवस्था है, एक प्रोटोकॉल है, वहां के ट्रस्ट ने एक प्रोटोकॉल बना रखा।
हाँ, उसी को लेकर मैं बात कर रहा हूं।
ट्रस्ट, हाँ, ट्रस्ट अपने तरीके से लोगों को चयन कर रहा है। लगभग लगभग सभी लोगों को जो गणमान्य है, साधु हो, संत हो, चाहे वो स्पोर्ट्स में हो, चाहे वो नेता हो, अभिनेता, हाँ, अब जिनको मिला उनको जाना चाहिए।
नेता हो, जिनकी मैं बात कर रहा हूं।
फिर अपनी व्यक्तिगत धारणा है, आप नहीं जाते, ये आपकी व्यक्तिगत सोच।
देखिए, कई नेताओं ने कहा कि हम नहीं जाएंगे क्योंकि धर्म व्यक्तिगत आस्था का विषय है। कई लोगों ने कहा कि हम सोचेंगे अभी, और कई लोगों ने कोई जवाब नहीं दिया। नीतीश कुमार को भी निमंत्रण मिला है, बिहार के मुख्यमंत्री हैं, लेकिन वो आएंगे नहीं आएंगे इसको लेकर संशय है।
राजनेताओं पे हम बहुत ज्यादा टिप्पणी करते नहीं, उनको हम कोई बहुत ज्यादा जवाब देने की कोशिश भी नहीं करते हैं।
आशीर्वाद तो देते हैं आप
हमारा हाँ, आशीर्वाद देते हैं, वो एक गुरु होने के नाते वो जो हम प्रार्थना करते हैं, हनुमान जी से प्रार्थना करते हैं, उनको मार्गदर्शन देते हैं।
जी,
गुरु होने के नाते जो हमारा कर्तव्य है उसका हम पालन।
लेकिन एक बात बताइए आप महाराज, आप तो हिंदू राष्ट्र की बात आप करते हैं, तो आपको नेताओं को तो आपको बोलना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप इस अवधारणा पर आप सोचते हैं तो नेताओं पर भी आपको बोलना, इससे आप पॉलिटिकली बच रहे हैं।
हिंदू राष्ट्र
आपको लगता है कि कहां इस राजनीति में फंसे, इस नेता के बारे में बोलेंगे ये नाराज हो जाएगा, उसको आशीर्वाद देंगे वो खुश हो जाएगा, तो शायद इसलिए आप कमेंट नहीं कर रहे।
नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हिंदू राष्ट्र राजनीति का विषय नहीं है, इसलिए नहीं हम बोल रहे।
लेकिन
हिंदू राष्ट्र दिलों के दिलों का विषय है और हिंदू राष्ट्र में चाहे नेता का दिल हो, अभिनेता का दिल हो और या फिर कोई मजदूर का दिल हो, उसके दिल में राम का चरित्र होना चाहिए। ये हिंदू राष्ट्र की कल्पना है। इसलिए हमें उसके प्रोटोकॉल से मतलब नहीं है कि आप नेता हो या नहीं हो, आप राम भक्त हो, हमारे लिए ये परिचय बहुत बहुत अच्छा है।
देखिए, 22 तारीख को लेकर कई तरह के आयोजन हो रहे हैं देश भर में। कई लोग मांग कर रहे हैं कि साहब 22 तारीख को छुट्टी कर दी जाए, हम उत्सव मनाएंगे। कोई कह रहा है दुकानें बंद हो जानी चाहिए। आपकी क्या राय है, क्या कहना आपका, या आपकी क्या मांग है,
हमारी ऐसी कोई मांग नहीं।
कोई राय?
उत्सव, उत्सव शाम को मनाना है, छुट्टी की आवश्यकता नहीं।
जी,
आप बढ़िया दिन में श्री सीताराम जी की वंदना करिए, पूजा करिए, शाम को घर आइए, दीपावली मनाइए।
तो ये आप अपने भक्तों से भी आह्वान कर रहे हैं
बेझिझक तो हमने मंचों से की है, कथा मंचों से की, बागेश्वर धाम से की।
जी
22 जनवरी को दीपावली मनाओ, केवल भारत में ही नहीं, संपूर्ण विश्व में जितने भी राम भक्त रहते हैं उन सबको 22 जनवरी का महोत्सव मनाना चाहिए, दीपावली से भी बड़ा।
जी। एक और बात ये बताइए कि एक बड़ा उत्सव होना चाहिए, ये बिल्कुल आप कह रहे हैं दिवाली से बड़ा होना चाहिए, और भी कई तरह की बातें हो रही है, लेकिन श्रेय की अगर बात आए, ये पूरा मंदिर बन रहा है, इसका श्रेय किसको देते हैं आप? इस पूरा इतना बड़ा आंदोलन चला जी।
Ram Mandir की श्रेय की एक बहुत लंबी लिस्ट है। राम भक्त, राम कार्य सेवक जिन्होंने बलिदानियां दी, वह पांडे बंधु, वह सरयू जी में खून जिन्होंने बहाया, वह साधु संत जिन्होंने प्रण लिए, उन महात्माओं जिन्होंने त्याग किया, उन महात्मा जो इनको देखने के लिए तरस गए और उनके प्राणांत हो गए, वो उस समय के एक मुख्यमंत्री जिन्होंने मुख्यमंत्री पद को भी परित्याग कर दिया था Ram Mandir के लिए।
जी। जी।
और वर्तमान समय में सभी महापुरुष, जगत गुरु तुलसी पीठाधीश्वर गुरुदेव भगवान, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जाकर के अपने पक्ष को रखा, अपने पक्ष को रखने वाले सुप्रीम कोर्ट में लोग, न्यायपालिका और वर्तमान समय में Ram Mandir बनाने वाले सभी मजदूर और वर्तमान समय में Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव में पहुंचने वाले प्रधानमंत्री और सभी संत।
देखिए, Ram Mandir को लेकर जो बयानबाजी जो हो रही है, जैसे श्री राम को लेकर कई पॉलिटिकल पार्टियों के लोग बयानबाजी कर रहे हैं, उन बयानों का मैं जिक्र नहीं करना चाहता, लेकिन आपने भी देखे होंगे सोशल मीडिया पर, टेलीविजन न्यूज चैनल पे चल रहे हैं, उन लोगों को क्या कहना चाहेंगे आप?
बयानबाजी ये रावण के खानदान के लोग हैं बेचारे, इनको कोई काम नहीं। आप जैसे पढ़े लिखे लोग उनका नाम टीवी पे लेंगे कैसे?
तो उसका एक ही उपाय है कि उल्टा बोलो। अब वर्तमान में दौड़ किसकी है? राम की। वर्तमान में हवा किसकी है? राम की। राम पे टिप्पणी करो। राम पे टिप्पणी करेंगे तो वो बढ़िया हीरो बनेंगे। हीरो बनेंगे तो आप लोग उनको कैच करोगे। आप लोग कैच करोगे तो positive media and negative media दोनों उनको प्राप्त होंगी, दोनों प्राप्त होंगी और एक वर्ग को वो खुश कर लेंगे। ये इनके सिद्धांत हैं। रावण के खानदान के लोग राम को राजकुमार ही कहते रहे, तो वो बेचारे बोलेंगे, उनको हम लोग रोक नहीं सकते हैं।
जी।
लेकिन, लेकिन हम इतना कह सकते हैं कि अब बोलने वालों को खबरदार और सावधान हो जाना चाहिए। न्यायपालिका ने माना है कि राम वहां प्रकट हुए हैं, तो अब तुम्हारे परदादा मर जाएं, अब तुम उसे मेट नहीं सकते हो। भारत में कानून चलता है और भारत में न्यायपालिका का सिद्धांत चलता है। अब अगर आपने काल्पनिक बोला तो नानी याद आ जाएगी।
राम जन्मभूमि आंदोलन चला, अब रामलला की प्राण प्रतिष्ठा वहां होने वाली है 22 तारीख को। इसके अलावा काशी और मथुरा का जिक्र भी हमें करना चाहिए,
झांकी बाकी है, बाकी है झांकी, बेझिझक बाकी।
बाकी है झांकी।
इन्होंने जहां जहां अत्याचार किए घाव घर भरेंगे और एक एक करके भरेंगे। हमारा भारत राम का राष्ट्र है, सनातन का राष्ट्र है, भगवान शंकर का राष्ट्र है, भगवान कृष्ण का राष्ट्र है और इनका कण-कण में वास है, कण-कण में इनका निवास है। और आपने ये जो अकबर, बाबर, मोहम्मद आदि ने जो जिस प्रकार का ये उपद्रव किया, मोहम्मद गौरी की बात कर रहे हैं, ये जिस प्रकार का उपद्रव किया, जिस प्रकार का इन्होंने अत्याचार किया, एक एक का बदला होता चला जा रहा है।
जी जी जी।
अब होकर के रहेगा, क्योंकि अब ये भारत का हिंदू जागा हुआ हिंदू है।
तो ये बताइए कि हिंदू को जागने में इतना वक्त क्यों लगा? क्या क्या कहना कि क्या राजनीतिक चेतना की का अधूरापन था, सांस्कृतिक चेतना का अधूरापन था?
सांस्कृतिक चेतना का अधूरा, राजनीति तो कल भी थी, राजनीति संस्कृति भी कल थी, लेकिन कल खुलकर बोलने वाले दबंग कम थे।
जी। जी। जी।
एक दशक पहले तक आपकी मीडिया में भी कभी भी हिंदुत्व की कट्टरपंथी की बातें नहीं होती थी, आज खुल करके हो रही। देश बदल रहा है, क्योंकि देश में हिंदू जाग रहा है, सनातनी जाग रहा है। सत्य कुछ दिन सूर्य आता है, बादल छिपा लेते हैं, पर वो पूर्णतया नहीं छुपा सकते हैं, छिपा सकते हो।
लेकिन ये बताइए कि जब सनातन की बात करें, सनातन तो समरसता की बात करता है, अगर हम वृहद दृष्टि से देखें, समरस सबको साथ लेकर चलने की बात करता है।
बिल्कुल, हम भी सबको साथ लेने की बात कर रहे हैं।
जी।
आप आओ Ram Mandir की भूमिका निभाओ, आप आओ Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव में बैठो, आप आओ घर पे दीपावली मनाओ। हम भी तो सामाजिक समरसता की बात कर रहे हैं, अन्याय की बात कर रहे हैं।
तो फिर इसके लिए अलग से आप जो बार बार बीच बीच में आपकी देखता रहता हूं, सुनता रहता हूं आपको, कि आप फिर बीच बीच में हिंदू राष्ट्र अलग से, अलग से हिंदू राष्ट्र की क्या जरूरत है?
कोई एजेंडा ही नहीं है। हिंदू राष्ट्र सिर्फ एक हमारी धारणा है कि हिंदू समस्त जाग जाएं, उनके दिलों में भारतीय प्राचीन संस्कृति का प्रादुर्भाव हो जावे, उत्थान हो जावे और समस्त हिंदू अपने अधिकार को समझ पाएं।
हिंदू होने का मतलब जान पाएं, ताकि आपकी बहन बेटियों के साथ वो अत्याचार ना हो जो इस देश में कईयों के साथ घट चुका है प्रायोजित तरीके से। पालघर जैसे संत केवल वेशभूषा पर जो मार दिया गया वो घटना ना हो। कश्मीरी जैसे पंडितों की तरह बर्बरता तुम्हारे साथ ना हो। वह राम की यात्रा पर इसी नव राम नवमी को कितनी जगह पत्थर नहीं फेंके गए, ये ना फेंके, उनके भी तो जुलूस निकलते। हिंदुओं ने तो नहीं फेंके,
जी
हिंदुओं ने तो नहीं फेंके, आपने फेंके। तो आप जो है जागे हुए हिंदू बनो। और जागे हुए हिंदू का मतलब हमला करना नहीं है, किसी का बुरा करना नहीं है, किसी को भगाना नहीं है, समझाना है। हमें काटना नहीं है, पर फुसकारना भी छोड़ना नहीं।
जब चुनाव की बात आई तब आप अपने आप को अलग बड़ा कर सकते हैं, क्योंकि आप जब पूरे देश देश का सवाल है तब आप आपको तो अपनी राय तो रखनी होगी।
नहीं, हम वोट डालते हैं, हम बार
मैं ये आपसे जानना चाह रहा हूं कि इंडिया अलायंस इस देश में बन रहा है,
सबके अपने अपने कर्तव्य हैं, सबके अपने अपने।
तो ये इंडिया अलायंस जो बन रहा है इसको लेकर क्या कहेंगे आप?
इस देश पर अपनी राय रखने वाले या इस देश के जो गणमान्य लोग हैं, विद्युत लोग हैं, वो रखेंगे। हमारा अध्यात्म पर हमारी राय ली जाएगी, क्योंकि हम उसमें स्पेशल हैं, ना कि हम राजनीति में स्पेशल हैं। हमारी पीएचडी राजनीति में नहीं है।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया एबीपी न्यूज से बात करने के लिए। तो हमारे साथ मौजूद थे पंडित धीरेन्द्र शास्त्री यानी बागेश्वर बाबा, जो 22 तारीख को लेकर बेहद उत्साहित हैं और उनका यह भी कहना है कि वो चाहते हैं कि देश भर में लोग उत्सव मनाएं 22 तारीख को, और वो खुद भी 22 तारीख को इस बड़े ऐतिहासिक आयोजन का गवाह बनने वाले हैं। तो हमारे इस खास पेशकश में इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।